पर शोफ वाटर भाई क्यों यूज कर रहा हूं मैं उसके लिए भी एक टिप है वह जरूर बताऊंगा उसके बाद ही आप यूज करना और जो हमारी गाड़ी होती है जो इंजन होता दुलने के बाद क्या होता वाइट पन आने लग जाता है ठीक है इंजन हो गया सैलेंसर हो अवाद और विफ尔र मैं आप प्लोगfficl 002 कि चैनल तो पार आगेया वीडियो यह बहुत जाका mad तो आप ओने में नकोजैंट करके और टीम कर नकर वह आहिए वह झाले हैं कर पहुई ऐ होगए और आपकी जो रॉजर है भाई वो इतनी ज्यादा मेंटेन कैसे है आपको लिये हुए भी दो साल हो चुकिया और दो साल किसी गाड़ी को इतना ज्यादा मेंटेन रखना इंपॉसिबल है तो आदम भाई इस वीडियो में यही टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि भाई हमने अप प्र साइम से भी कि इसके क्या सीक्रेट्स है और भाई इसके यह फास पहले बता रहूं अच्छा जो चीजे मैं बताऊंगा और आपने अच्छा यह सारी चीजे कर ली तो भाई मैंगरेंटी दे रहा हूं फिर आप कितना भी कुछ भी करते रहो भाई आपकी जो गाड़ी ग्लॉसी नहीं होगी नहीं होगी नहीं होगी इस वीडियो को पूरा देखना और बिना स्केप करें देखना तब ही आपको समझ में आएगा कि मैंने क्या क्या चीज़ा बताइए अच्छा पॉइंट में से एक भी पॉइंट आपने मिस कर दिया ना तो फिर आपकी गाली में स्क्रेच भी आएगा और ग्लॉसी भी हो जाएगी और आपकी गाली जो मेंटेन है वह भी नहीं है पाईगी फिर आप चलो वीडियो का स्टार्ट करते हैं और सब पॉइंट नंबर वन की बात करते हैं तो आप लोग पूछते रहते हो मुझे कि आप जो गाली को वास करात अपने वासिंग सेंटर पर और अपनी गाली को वह कर वास किस तरीके से करवां वह वह भी मैं आपको दिखा दूँगा तो यह लग चुकिए अपनी रॉजर कंडिशन देख रहो मुल्कुल गंदी और अखिए गाड़ी ठीक है और फिर भी हम आपको अपको प्रैक्टिकल नहीं होगी इस गारी में कि लिए तो आपका भाई साथ चीजर बताने वाला तो फिर आप बैस को बहुत करणा तो फिर इक आपका सब्सक्राइब वाला डाउट है ना अब उनके पानीचे दोना है या नहीं दोना है वह अभी मैं आपको दिखाने वाला हूं तो गाइस वीडो पूरी देखना वाला हूं गाइस कि मैं प्रपेर करूंगा आपको कि भाई आप वासिंग सेंटर छोड़ के ना अपने घर पे ही वास करें तो बाई मैं हर भार वासिंग सेंटर भी आता हूं मैं अनको बताया कर लो हमने अपनी रॉजर को ने पूरा बटा से वास कर वाइफे टेंक में भी देख सकते हो और मटगाड में भी देख सकते हैं यह गलत बात है तो अभी पर क्यों यूज कर रहा हूं मैं उसके लिए वह जरूर बताऊंगा उसके बाद ही आप यूज करना अच्छा उससे आपकी गाड़ी में नहीं है तो भाई मत करना क्योंकि अच्छा वह नहीं और फिर भी आपने कर द चाइम नहीं लगाएगा तो भाई यह हमारी कंडिशन वास कराने के बाद हो भाई देख रहे हो सोफ वटर से वास करने के बाद ऐसी कंडिशन हो रखी है और सबसे बड़ी बात देख सकते हो वास कराने के बाद कहीं नहीं आपको द्रॉप दिख रहे होंगे तो यह आपकी गाड़ी में भी फेस आपको करना पड़ सकता है अच्छा आप चो वटर से वास करा होगे और देख रहे हो इस तरीके से आपको दिखेगा जब जो पान सबसे बड़ा डाउट होगा ना अब भी आ रहा है अमने अपनी स्टेल्ट ब्लाक को वास क्यों करवाना ठीक है तो भाई मैं बता देता हूं आपको वास सिफ तभी करवाना जब आपकी गाड़ी में भाई पीपीफ हो रखी हो और सबसे पहली बात अच्छा आपको पीप पर नंके लिए पता देता हूं कि भाई पीपीफ का मतलब होता है भाई पेर्ट फिल्म है रहा मननलो आपके आप क्यों लगाते हो क्योंकि आपके जो स्क्रीन होता है उसमें कोई पूट ना जाए इस वज़े सब स्क्रीन गाड़ लगवा तो और अच्छा लग आते हो कि जो टच है वो भी अच्छा चले और जो आपके स्क्रीन में स्क्रेचेस हैं वो भी ना है तो इसी तरीके से भाई हम अपनी गाड़ी हो भाई पीपीएफ या लेमिनेशन या सिरैमिक कोटिंग यह तीन चीज़े करवाते हैं जो हमने अपनी गाड़ी में करवा रखी है वह भ उपर हो रहा है ना की आपकी बाड़ी पर ना की आपके पेंट पर अच्छा और बाटर से यूज़ कर सकते हो पर तब जब आपके स्क्रीन के उपर लगाओ तो गाइस अब हम बात करते हैं अपने थर्ड पॉइंट की और थर्ड पॉइंट यह हमारा कि हमारे गाड़ी में जो स्क्रेचिस होते हैं वह बहुत जल्दी आद आते हैं अच्छा आपने पीपिएफ नहीं घरवा रखी है तो भाई एक चीज का हमेशा ध्यान रखना कि स्क्रिप्टिशन में देंगा तो वहां जाके आप आउन-laiन भी मंगा सकते हो बहुता है आपकी गाड़ी रोड पर चलती है ठीक है और आपकी गाड़ी में क्या होता है कि बहुत जादा डर्ष लग जाती है ठीक है छोटे-छोटे-पार्टिकल्स होते वो बैड जाते है तो फिर आप क्या करते हो गह कि नॉर्मली जो खपड़ा होता है नॉर्मली जैसे यह जो हम पहन रखें करनां श्टार्ट कर दें तो जो throws out होता ना मतलब जो बॉटिकल का डॉट होता है वो पार्टिकल होता है वो क्या करता है हमारी जो बॉडि है उस पर रगण मार देता है जैसी वह रगण मारेगा अच्छा इस कुलोस से आप साफ करते हो अपनी गाली को अच्छा निकालते होगे तो बाइक नॉर्मल कपड़ा मारने से अच्छा अच्छा कपड़ा मारो जिससे कि अपकी जो गाली है वो भी अच्छी रहे और गाली है उसमें एक भी स्क्रेच नाए तो मैं फिर यही करूं पन आने लग जाता है ठीक है इंजन हो गया तो अभी आपकी जो गाड़ी होती है वह एक निखर के आते हैं साइन मारती है ठीक है अपनी मैट गाड़ी में इतनी असानी से पॉलिस नहीं मार सकते हैं तो भाई फिर वही बात जो मैंने आपको बताया कि पीपीएफ करवाना बहुत जरूरी है अच्छा आपकी गाड़ी में पीपीएफ नहीं हो रखी है तो भाई मैं पॉलिस भी रिकेमेंट नहीं करूँगा कि आप अपनी गाले में पॉलिस यूज करें अच्छा आपको करना ही है तो आप इन पार्टों पर कर सकते हैं जैसे से इंजन हो गया ठी टेंक हो गया है तो भाई फिर आपके जो मैट है वह तुरंट ग्लॉसी ओना स्टार्ट हो जाएगा फिर मत कहाना वाई कि रिबॉन वीडियो देखी थी और के गहते हैं हमारी जो गाली वह ग्लॉसी हो चुकी है इस वीडियो में जो भी प्रोटक्ट में दिखाऊंगा गाली क्ली इसे रिलेटेर क्लीन करने के लिए ठीक है मैंटेलेंस के लिए तो भाई वह कोई भी प्रमोचन नहीं मुझे एक भी रूपया नहीं दिया जा रहा है ठीक है मैं सिर्फ वीडियो बनाने के लिए और आप लोगों को information देने के लिए वीडियो बना रहा हूँ और वो प वाइट पन दिख रहा है अभी मैं आपको यह यूज करके दिखाऊंगा और उसके बाद दिखाऊंगा कि हमारी गाड़ी की क्या कंडीसर है तो गाइस अब चेक करो हमारी गाड़ी में जब पॉलिस लग चुकी है और अब कितनी ज्यादा साइन मारी देखरो मतलब मैट होने के बाद बीड़ी चमक रही है गाड़ी और जिस तरीके चार पहले दिखाया था देखरो अच्छे से तो भाई यह हाला था हमारी आफ्टर के बाद और विफोर मैं आप लोगों ने देखी लिए किस तरीके लग रही है और आफ्टर के बा आउट था ना भाई मैं स्पेशली कोई एक्स्ट्रा चीज करता हूं अपनी रॉजर में ऐसा कुछ भी नहीं है जितने भी चीज़े मैं करता था वह सारी चीज़े मैं आपको बता दिये लाश्ट पॉइंट बचा हुआ है पर वह लाश्ट पॉइंट को देखने से पहले एक के बाद मुझे बताना हमारी रॉजर कैसी लग रही है अब हम बात करते हैं अपनी लाश्ट पॉइंट की मतलब फिप्स पॉइंट और वाई सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसलिए मैंने आपको सबसे लास्ट में बता रहा हूं वाश्ट कराने के बाद हर 500 km चलाने के बाद यह आपको करना बहुत जरूरी है अच्छा नहीं करोगे तो आपको बहुत जादा दिक्कट फेस करने पड़ सकती है तो वह चीज है हमारे यह चेन क्लीनर और चेन ल्यूब भाई मैं यूज करता हूं मोटोल का यह कोई प्रमोशन नहीं है मैं पहले बत पसंद है क्योंकि इससे क्या होता है चेन एकदम क्लीन हो जाती है अच्छा चल जाती है तो गाइस यही थे आज के हमारे सारे पॉइंट और यही थी भाई हमारी मेंटेनेंस की टिप जो भाई मैं पर्सनली यूज करते हूं अपनी रॉजर के लिए तो भाई अच्छा इन वहां जाके मैं आपका क्यों सॉल्व कर दूंगा भाई इस वीडियो के एंड करने से पहले भाई मैं फिर से आपको यह चीज रिपीट कर दे रहा हूं भाई इस वीडियो में जो दो पॉइंट रहे थे हमारे एक आपका पॉलिस का हो गया और एक आपका बाई सोफ वर्ट